mission Jamian channel में आपका स्वागत है। आज हम सॉल्व करने वाले हैं क्लास टेंथ का chapter number first chemical reaction and equation, जो jamia और एएमयू में class eleventh entrance and diploma in engineering में ज़्यादा सवाल आते हैं। इससे कम से कम एक से दो सवाल हर साल आते हैं। तो इस अगर हम सॉल्व करेंगे इसका MCQ.
तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन से देख लेते हैं, the reaction in which heat is release along with the formation and product is called. इसमें ऑप्शन है exothermic reaction, decomposition reaction, displacement reaction या नन ऑफ the above. तो इसका आंसर होगा आपका एक्सोथर्मिक रिएक्शन। सेकेंड है बर्निंग ऑफ नेचुरल गैस, यानी पूछ रहा है कि बर्निंग ऑफ नेचुरल गैस क्या है, एंडोथर्मिक है, एक्सोथर्मिक है, कॉम्बिनेशन रिएक्शन है या नन ऑफ द अबव है। तो ये आपका आंसर होगा आपका एक्सोथर्मिक रिएक्शन। थर्ड है आपका in a chemical reaction the product are written on the. अब कह रहा है कि जो भी हम रिएक्शन करवाते हैं, जैसे मान लीजिए आपका ए प्लस बी, इसे हम क्या कहेंगे, रिएक्टेंट कहेंगे, और जो प्रोडक्ट बनता है, प्रोडक्ट बनता है सी प्लस डी, उसे हम क्या कहेंगे, प्रोडक्ट कहेंगे। और ये जो बनता है ये राइट साइड बनता है और रिएक्टेंट जो है आपका लेफ्ट साइड में होता है। तो यही पूछ रहा था आपसे, तो ये होगा आपका राइट साइड आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट है आपका the substance undergoes chemical changes in this reaction is called. वो सब्सटेंस बताइए जो केमिकल मतलब रिएक्शन से पहले होता है, तो उसके बारे में आप बताइए जो चेंजेस होते हैं। तो रिएक्टेंट से होता है, प्रोडक्ट से होता है या ऑक्सीडेंट से होता है। तो वो जो होता है आपका रिएक्टेंट में होता है। अगर हम रिएक्टेंट में जो कुछ भी मिलाएंगे तभी तो वो प्रोडक्ट बनेगा। अगर हम रिएक्टेंट में कुछ मिलाएंगे नहीं तो प्रोडक्ट कैसे बनेगा। तो वो रिएक्टेंट होता है जो इसमें कुछ केमिकल्स चेंजेस होते हैं, इस वजह से जाकर प्रोडक्ट बन जाता है। तो रिएक्टेंट इसका आंसर होगा। कह रहा है कि in a chemical equation reactant are written on. अब रिएक्टेंट किस साइड हम लिखते हैं, लेफ्ट साइड में लिखते हैं या राइट हैंड साइड में लिखते हैं। तो प्रोडक्ट तो हम राइट हैंड साइड में लिखते हैं, हमने आपको वही बताया है, लेकिन रिएक्टेंट जो है आपका, रिएक्टेंट हम आपको लेफ्ट हैंड साइड में लिखते हैं। जैसे फिर से एक बार बता देता हूँ, ए प्लस बी ये क्या है आपका रिएक्टेंट होगा, तो जो भी रिएक्शन होने के बाद बनेगा उसे हम प्रोडक्ट कहते हैं। तो ये सी प्लस डी बनेगा, तो ये आपका लेफ्ट साइड में क्या हो गया, रिएक्टेंट हो गया, और राइट साइड में क्या आपका बना, प्रोडक्ट बन गया। तो ये छोटा सा MCQ था आपके लिए, रिवीजन के लिए मैं बूस्टअप दे रहा था। और ये आप देख सकते हैं यहाँ पर एक इक्वेशन लिखा गया है, zinc plus H two S O four को रिएक्शन ऐड करके करवाया गया है। तो इसमें जो प्रोडक्ट बन रहा है आपका जिंक एस ओ फोर बन रहा है और एच टू आपका रिलीज हो रहा है। तो ये पूछ रहा है कि ये बैलेंस इक्वेशन है या अनबैलेंस इक्वेशन है, या फिर इसको हम डिटरमाइन नहीं कर सकते, या इसमें से कोई नहीं है। तो आप देख सकते हैं जिंक से हम लोग रिएक्शन करवा रहे हैं और किससे, H two S O four से। तो H two S O four से तो ये जिंक जो है आपका जाकर प्रोडक्ट जो बनाएगा जिंक एस ओ फोर बनाएगा और एच टू को जो है आपका बाहर निकाल देगा। तो ये आपका बैलेंस इक्वेशन है। तो आंसर जो होगा आपका बैलेंस इक्वेशन होगा।
नेक्स्ट देखते हैं, which of the following statement is true for balance chemical equation. पूछ रहा है कि इनमें से जितने भी चारों ऑप्शंस दिए गए हैं तो इसमें से कौन ट्रू है और बैलेंस केमिकल इक्वेशंस है। तो आप पढ़ सकते हैं, the total mass of element is present in product may not be equal to the total mass of element present in the reactant. ये कह रहा है कि ये जैसे रिएक्टेंट में जो है आपका कम मास होगा और प्रोडक्ट में आपका ज़्यादा मास होगा, तो क्या ये इक्वल, क्या ये सही है? तो नहीं, क्योंकि रिएक्टेंट में जितना मास होना चाहिए प्रोडक्ट में भी उतना ही मास होना चाहिए, तब जाकर आपका केमिकल इक्वेशन बैलेंस होगा। ये आपने law of conservation of mass में देखा था। सेकेंड देख लेते हैं, the total mass of element present in a product is greater than the total mass of element present, ये भी नहीं होगा। The total mass of element is present product must be equal to the total mass of element present in the reactant. जितना रिएक्टेंट में आपका मास होना चाहिए उतना ही आपका प्रोडक्ट में होना चाहिए, तब जाकर वो आपका केमिकल इक्वेशन बैलेंस होगा और यही आंसर आपका राइट है, यानी ऑप्शन नंबर सी होगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, the new substance form during the reaction is called. अब कह रहा है कि जो नया सब्सटेंस बनता है उसे हम क्या कहते हैं? केमिकल, केमिकल रिएक्शन होने के बाद जो नया सब्सटेंस बनता है उसे हम क्या कहते हैं? रिएक्टेंट कहते हैं, प्रोडक्ट कहते हैं, या फिर ऑक्सीडेंट कहते हैं, या फिर इनमें से कोई नहीं है। तो चलिए आप सोच के बताइए, बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, आंसर है। तो इसका आंसर होगा, क्या होगा इसका आंसर? प्रोडक्ट होगा, आप जान गए होंगे, क्योंकि कह रहा है कि जब भी हम रिएक्टेंट में जब कुछ मिलाते हैं तो क्या होता है? प्रोडक्ट फॉर्म होता है। तो प्रोडक्ट में क्या होता है? कुछ ना कुछ नया चीज़ बनता है। इन अनबैलेंस केमिकल रिएक्शंस, अब अनबैलेंस केमिकल रिएक्शन में क्या होता है? तो नंबर ऑफ एटम जो होते हैं उसमें L H S and R H S arrow is unequal, या तो लेफ्ट हैंड साइड कम रहेगा या तो राइट हैंड साइड ज़्यादा रहेगा, या फिर इसमें कम रहेगा तो इसमें ज़्यादा रहेगा, इसलिए क्या है, अनबैलेंस और अनइक्वल होते हैं। The formation is a F E, देख सकते हैं यहाँ पर केमिकल रिएक्शन दिया गया, द फॉर्मेशन ऑफ ये आयरन है एफ ई और वाटर से रिएक्शन किया गया था, आयरन प्लस वाटर को रिएक्शन करवाएंगे तो क्या हमें देगा? आयरन ऑक्साइड देगा प्लस एच टू देगा, ठीक है। तो अब ये पूछ रहा है क्या ये बैलेंस केमिकल इक्वेशन है या फिर अनबैलेंस केमिकल इक्वेशन है या फिर कैन नॉट डिटरमाइंड। तो हम आप चेक कर सकते हैं, एफ ई से हम रिएक्शन किससे करवाएं, एच टू ओ से किए हैं, तो ठीक है। तो आपका इसमें क्या होगा, एफ ई थ्री ओ फोर नहीं, ओ फोर तो नहीं होगा इसमें, ये क्या अनबैलेंस है, तो ये आपका अनबैलेंस इक्वेशन हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, the reaction in which Single product is formed from two or more reactant is called combination reaction, इसका आंसर होगा। जितने भी ग्रीन टाइप से दिए हैं, जितने भी ग्रीन से लिखा गया है लेटर, वो आपका आंसर है, आप याद रखिएगा। इन बैलेंस Chemical Equation, तो आप देख सकते हैं बैलेंस Chemical Equation में क्या आंसर है इसका, number of atom L H S and R H S arrow are equal. ठीक है, नंबर ऑफ एटम्स जो होते हैं जितने एल एच एस में होना होगा उतना ही आर एच एस में होगा, तब जाकर वो क्या इक्वल होते हैं और उसे ही हम बैलेंस Chemical Equation कहेंगे। इधर देखते हैं स्केलेटल Chemical Equation, हालांकि ये टेंथ में है, थोड़ा बहुत है, एन सी ई आर टी में शायद नहीं है, एस चंद की बुक में है और, और भी कई ठो बुक में है, तो उसमें आप पढ़ सकते हैं, फिर भी देख लीजिए। स्केलेटल Chemical Equation क्या होता है, तो ये आपका अनबैलेंस Chemical Equation होता है। आप अगर नाम पहली बार सुने हैं तो कोई बात नहीं, इसे याद रखिएगा। The reactions in which single reactant break down in given simpler product is known as decomposition reaction. Decomposition reaction होगा। ठीक, in skeletal chemical equations the mass of atom is not same both side of chemical equation. जो मास ऑफ एटम है वो सेम नहीं होता है दोनों साइड, इसीलिए तो हम कहते हैं अनबैलेंस इक्वेशन। ठीक है, इसे हम क्या कहते हैं, अनबैलेंस इक्वेशन कहते हैं। ठीक है, decompositions of vegetable matter into compost is exothermic reaction होता है। फॉर्मेशन ऑफ वाटर, यानी वाटर का जो फॉर्मेशन होता है H two plus O two is a, अब ये क्या है, ये आपका कॉम्बिनेशन रिएक्शन होता है। ठीक है, दो रिएक्टेंट मिलकर क्या बनाते हैं, कॉम्बिनेशन रिएक्शन बनाते हैं। Which of the following help us to determine whether a chemical reaction can take place. तो इसमें अगर जब भी ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप याद भी से रखिएगा, जब भी Chemical Reaction होता है तो उसमें क्या-क्या बदलाव होते हैं Chemical Reactions में, तो आप या तो स्टेट चेंज हो जाएगा या कलर चेंज हो जाएगा या फिर इवोल्यूशन ऑफ गैस होंगे। तो इसमें all of the above answer होगा। रेस्पिरेशन इज अ, ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये भी याद करेंगे। ये जो लास्ट के ये जो दो तीन मैं बता रहा हूँ, ये कई बार अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के कंपटीशन में पूछा गया है क्लास 11th entrance and diploma में, और jamia में भी हालांकि आता रहता है और इसी तरह के क्वेश्चंस पूछेंगे, इसलिए मैंने एन सी ई आर टी से ही क्वेश्चंस ही निकाल कर मैं आपको प्रेजेंट कर रहा हूं। तो इसे आप याद कर लीजिएगा, रट्टा मार लीजिएगा, जैसे भी हो समझ लीजिएगा, लेकिन इसे याद करके ही जाइएगा। जितने भी मैंने क्वेश्चन, ये सब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये jamia के एंट्रेंस या फिर अगर आप एएमयू के भी एंट्रेंस दे रहे हैं तो उसमें भी आ सकता है, एक या दो क्वेश्चन इसमें से रहते हैं। Which of the following help us to determine the whether chemical reaction is taken place?
तो अभी मैंने अभी बताया था ऑल ऑफ the above होगा इसका answer. Next respiration is, respiration क्या है? एक्सोथर्मिक है, एंडोथर्मिक है, डिस्प्लेसमेंट है या नन ऑफ the above? तो रेस्पिरेशन हमेशा याद रखिएगा कि रेस्पिरेशन जो है आपका एक्सोथर्मिक होता है। एक्सोथर्मिक में क्या होता है? प्रोसेस में बाहर निकलता है ऑक्सीजन। इसमें क्या होता है? एंडोथर्मिक में क्या होता है? हीट क्या होता है? एब्जॉर्ब करता है। इसमें एक्सोथर्मिक में हीट बाहर निकलती है, कुछ भी बाहर निकल सकता है जो भी हम रिएक्शन करवाएंगे। तो रेस्पिरेशन जो है आपका एक्सोथर्मिक है, ये आप याद रखिएगा। बर्निंग ऑफ कोयल, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये एनसीईआरटी में आपका दिया हुआ है। ये जितने मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ सब एनसीईआरटी में दिया हुआ है, आप पढ़ सकते हैं, इसलिए मैं उसी में से मैं छाट कर निकाल के इसमें आपको प्रेजेंट कर रहा हूँ, इसको याद कर लीजिएगा। बर्निंग ऑफ कोयल क्या आपका कॉम्बिनेशन रिएक्शन है। और ये सब ऐसे है आपका क्वेश्चंस जो हमेशा एंट्रेंस में आते ही रहते हैं। एक दो आप अगर इस साल नहीं आए तो पिछले साल, और पिछले साल नहीं तो उससे पिछले साल ज़रूर आया होगा, आप ज़रूर देख लीजिएगा इसको पेपर लगाते टाइम, और इसको याद करके ही जाइएगा। जब भी आप एंट्रेंस में जाए तो इसे याद कर लीजिएगा, एक बार रिवाइज़ कर लीजिएगा, एक बार प्रैक्टिस कर लीजिएगा, ये आपके लिए बहुत ही बेहतरीन है। मैंने 10-15 सवाल आपको बताए हैं, ये बहुत ही आसान है और ये आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्लास 11th jmi, ये क्लास, ये एमयू में आप दे रहे हैं चाहे जामिया में, दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर दोनों के लिए तैयार करें तो बेहतरीन है, आपको दोनों में ये काम आएगा, ठीक है। अगर आप Diploma in Engineering के लिए तैयारी भी कर रहे हैं, जामिया हो या एमयू हो, तो उसके लिए भी ये बेहतरीन है आपका MCQ. Chapter number first, chemical reaction and equation. और अगर आपने लेक्चर नहीं देखा है क्लास 11th entrance का, जो हम लोग पढ़ा रहे हैं, MISSION JAMIAN की टीम जो पढ़ा रही है, इसी MISSION JAMIAN चैनल नाम से यूट्यूब पर, इसी चैनल पे हम लोगों ने अपलोड किया है Chemical Reaction का लेक्चर अपलोड किया है, कम से कम 20-25 मिनट का जो भी है, आप देख लीजिएगा। उससे आपको क्या है कि उससे थोड़ा सा रिवाइज़ हो जाएगा। आप पढ़े होंगे, आपको पूरा याद है, लेकिन फिर भी अगर आप देख लेंगे तो आपको थोड़ी सी रिवाइज़ हो जाएगी। तो उससे क्या होगा कि आपको एंट्रेंस जब बैठेंगे तो आप पूरे कॉन्फिडेंस के साथ आप क्वेश्चंस को टिक करें। और इस तरीके के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करिए।